प्राणों से प्यारेवधिया अर्थियों, शाथियों, आज हम चर्चा करेंगे सक्ति-संघर्ष案 मर्यर्जियवद की नेति अर्थात सक्ति के लिए संघर्ष में पूरी दुनिया के जो राष्टर राज्जे हैं वो राष्टर राज्जे तीन प्रकार की नीतियों के द्वारा नर्देशित होते हैं पूरी दुनिया के राष्टर राज्जे तीन परकार की नीतियों के द्वारा निर्देशित होते हैं किसके लिए सक्थी के संगर्ष के लिए मैं फिर चे दोर आ रहा हूँ बेटा सक्थी के संगर्ष के लिए प्रा ये है पूरी दुनिया के राष्टर राज्य तीन तरह की नीत इसतती की नीती जो की मैंने अप्लोड कर दिया है और आज तीसरी नीती की चर्चा कर रहे हैं जो की सामराजिवाद की नीती कहला आती है ठीक है बेटा तो क्या समझा आप इससे कि सक्ति के संगर्ष के लिए पूरी दुनिया के राष्टर राज्ये तीन प्रकार की नीतियों से निर्देशित होते हैं कोई राष्टर राज्ये यथा पूरु स्तति की नीति से निर्देशित होता है कोई राष्टर राज्य प्रतिष्टा की नीती से नरदेषित होता है और कोई राष्टर राज्य सामराय जीवाध के नीती से नरदेशित होता है जैसे आज के मैं बात करूँ तो देखेगा बेटा जैसे दूसरी उशुद के बाद की शुरुआत करते हैं दूसरी उशुद के बाद में सोवित संग कहता है अमेरिका से कि तुम्हारी नीती समराजिवाद की है और अमेरिका सुवित संग से कह रहा था कि तुम्हारी निती सामराजिवाद की है भारत चीन से कह रहा है तुम्हारी निती सामराजिवाद की है पाकिस्थान भारत से कह रहा है तुम्हारी निती सामराजिवाद की है तो आखिर ये जो निती है सामराजिवाद की निती सामरा प्रतिष्टा की निपित स करेंगे हम सामराजवाद की नीती क्या सामराजवाद की नीती लेक्चर नमर 41 पार्ट नमर 3 चलिए बेटा अब इदर आईएगा पहले डाइग्राम समझेंगे उसके बाद में सारी बाते की वीर हो जाएगे सबसे पहले मैं यहां नोत किया है क्या सक्ते के जिए संघर्ष में राष्टर प्राया अब यहां राष्टर का मतलग कूरी दुना के सब राष्टर राजजिव से बेटा अंतर राष्टडि राजनीती का अभी नेता है एक्टर राजजी होते हैं differences ऐसे मो zn choose information कि सददसु की स संगर्ष में राष्ट्र मतलब अंतराशी राजनिती का अभी नेता राष्ट्र प्राई है तीन तरह की नीति द्वारा निर्देशित होते हैं अब यह तीन तरह की नीतियां कौन सी है फिर से दवरा रहा हूं यह था पूरी स्थत्य की नीति जो कि मैंने आपको समझा दिया ह दूसरा प्रतिष्टा की निति इसको भी मैंने समझा दिया है और तीसरा है सामरा जिवाद की निति जो कि आज बताएंगे ठीक है यहां तक अब यह दाइग्राम बताते हैं बेटा यहां मैंने लिखा एह रहा मतलब अंतराश्टी राजनिति को आपको अच्छे से समझना है अंतराश्टी राजनिति में सक्छी संगर्ष को अच्छे से समझना है तो डाइग्राम समझना नहीं आए जरूरी है यह समझ जाएंगे तो अंतराश्टी राजनिति में सक्छी संगर्ष को समझने में आपको कते दिकत नहीं आएगी अब यह मैं सुरू करूं उससे पहले कि राजनिती चाहिए गहरेलू राजनिती हो या अंतराश्टिय राजनिती सक्ति के लिए संगर्स है क्या फिर से बोलना हूं प्रतेक प्रकार की राजनिती चाये वे घरलू राजनिती हो या अंतराश्य राजनिती हो शक्ति के लिए संग्रस है तो यहां पर हम सक्की संग्रस को यह में समझ रहे हैं कि अंत्रास्य राजनिती के अंत्रग्त गजो औरत राजनिती जो फंजी उते हैं अंत्रास्य के अंत्रा हुटत इसी कोर चाले के राष्ट्रक जाजनातिक श इसा करते हैं तो अब यहां सक्ती के लिए संगर्ष में शक्ति के लिए शंगर्ष में जो राष्टर राज तीन तरह के नीतियों के दवारा अंदर देशित होते हैं उसमें से तीसरी नीति आज लेंगे हम सामराज्यवाद की नीति और सामराज्यवाद की जो नीति होती है इस नीती के अंतरगत एक राष्टर राज्जे के द्वारा अपना जो है सीमाओं का विस्तार करने का प्रयास किया जाता है इसका सीमा को सतार करने का प्रियाश क शाता है जैसे हिटलर और मुोसोलूरी नीसका प्रियूंग केद strateg. नेपोलियोन बोनापार्ट नीसका प्रियूंग किया चीन की विधीष नित्यार की आती आज वो भी इसकी नीति सामराजवादी नीति पाके भारती जो विदेश नीति है वे कभी भी सामराजवादी नीति पर आधारित नहीं होती है भारती विदेश नीति प्रतिष्टा की नीति पर आधारित होती है चलिए बेटा ये बात के लिए अब इधर आईएगा अंतराश्टी राज जाती है और जब एक राष्ट्राज्य के द्वारा अपने राष्ट्य हितुन की रक्षा के लिए शक्ति का विभार में प्रियूख किया जाता है तो ऐसे स्थति में सक्ति साधन बन जाती है कि लिए अब देखेगा बेटा अब थोड़ा नीचे आए इधर यहां मैंने लेका प्राप्ति मतलब जब कोई भी देश जब कोई भी देश कोई भी राष्ट्र जाज्य कोई भी राष्ट्र जाज्य अपने राष्ट्य हितुन की प्राप्ति के लिए राष्ट्य हितुन की प्राप्ति के लिए राष्ट्य हितुन की प्राप्ति के लिए जो कारियोजना त क्या राष्ट रहें होता है फिर रोला रहां है इस लिए अपने राते हितों को देश निती की कुझ्जी चाबी तो पूरी दुनिया में तीन प्रकार की विद्श संगर्ष के रूप में पूरी दुनिया में अपने राज प्रतिष्टा की नीती करते हैं अज हम विरद्धी की बात कर रहे हैं मतलब शक्ती विरदी की जो अभिव्यक्ती होती है वह सामर्याजवाद की नीती में होती है सक्ति व्रदि की जो अभिव्यक्ति होती है वह समर्याजाय की चर्चा करेंगे आप अप्रारी मता दिया है अमरिका स्वेज़वाज़ चीन इधर पाकिस्तान भारत इसका क्या मतलब हो एक विचारदर क्योंगर दूसरी तरफ स्वेज़वाज चीन के विचार दर का प्रचा करते और पकिस्तान बारत की नीति को सामराजवादी निति करते है अब किस लेशनए देस नीटा पर आधारित है या नहीं यह पार चलिए किया ये आप यहां पर मूल बाद सबसे पहले मैंने हनोट किया है सक्ति संघर्ष सामराजवाद की नीति मतलब सक्ति संघर्ष के लिए या सक्ति के लिए संघर्ष में सक्ति के लिए संघर्ष में राष्टे क्राय तीन तरह के नीति द्वारा नेवेश होते हैं जिसे इसी नीति है सामराजवाद की नीति अब यह समझे बेटा यथा पूर इस्तति को पलटने की नीति यहां मैंने रिपीट कर दिया है यथा पूर इस्तति को पलटने की नीति मतलब जो विद्वान इस्तति उसको पलटने की नीति और उस विद्वान इस्तति को पलटने की नीति है वही सामराजवादी नीति है तो आप चाहिए इसको एक बार नोट कर सकते हैं क्या यथा पूर इस्तति को पलटने की नीति सा पर इससे त यथा पूर स्थते को पलटने की नीति सामराजवादी नीति कहलाती है अब इससी नीति सामराजवादी के से नीति कहलाती है ठीक है जैसे एक्जाम्पल दे रहा हूँ मैं जैसे और एक्जाम्पल आस्ट्रिया एक राश्ट्राजे आस्ट्रिया और प्रेसा एक्जाम्पल दे रहा हूँ मैं पुरान उधार जैसे आस्ट्रिया और प्रेसा दोनुर आस्ट्राजे दे से आस्ट्रिया और प्रेसा में 1866 1866 का युद्ध और जर्मनी वे फ्रांस में 1870 का जो युद्ध था वह है वास्तविक रूप में यथा पूरे इस्तत्य को पलटने का युद्ध था मतलब विद्मान इस्तत्य को प्रसलिक इस्तत्य को बदलने का युद्ध था आप यहां इनकी नीति वो सामरेजवाइट की नीति क्यों का गया क्योंकि आस्टेरिया और प्रसार जर्मन फ्रांस में युद्ध हुआ था उस युद्ध का लक्ष आर्थिक नहीं था बलकि राजनितिक युद्ध थे मतलब यह अपनी शीमाओं का विस्तार करने का प्रियास कर रहे थे इसलिए इनकी नीति को सामरेज सामराजवादी नीति है मतलब किसी राष्ट राजने के द्वारा अपनी शीमाओं के विस्तार करने का प्रियास किया जाता है मतलब विद्मान इसतति को बदलने का प्रियास किया जाता है तो उस देश्ट प्रकार से नीति होता इस वह तो होता है कैसे नमर एक विजय युद्ध बेटा सबसे पहले इसमें विजय युद्ध के कारण जो सामराजिवाद का उले होता है कैसे जैसे वर्षाय की संदी एक सामराजिवादी में ब्राइब की ठ्रेरफ थी मतलब वास्थिक रूप में एक राष्टाराज जो कि विजय हो जाता है युद्जीत जाता भई दो राष्टराजम य धोर है अब दोर श्atp कि विजित राष्ट राज बिजेता राष्टराज है तो उस विजेता राष्ट राज्ये के द्वारा वास्तिविक रूप में ऐसी संधी की जाएगी जिसे की वास्तिविक रूप में वो अपने विदमान इस्तति को पलट सके बदल सके कैसे जैसे वर्षाय की जो संदी हुई थी वह एक सामरा जिवाद की नीती की प्रेयरक थी क्योंकि उसमें विद्मान इस्तती को बदलने का प्रियास किया जा रहा था पराजेय हो जाता है हार जाता है उसकी बारे मैं जा रहloo है कि कि दिया जाता है। उस प्राजित राष्टर राज्य में भी जब विजय की आकान साह का बीज बो दिया जाता है नीति की जनम होता है यह प्राजित राज्टर राज्य की दवरा जैसे 1919 से जर्मनी की नीती मतलब 1919 के बाद में जो जर्मनी की नीती थी जर्मनी हालां की पृष्यूदी के अंतरगत पराजीत हो गया लेकिन उसके बाद में इसके अंतरगत जो है विजय क्या कांचा की बीज बो दिये गए और उसके बाद में जर्मनी ने भर्षक प्रियास किया कि कि जो हमारी विद्वानि क्या चाटी कर सकते हैं कि इसको पराजित राश्ट राजी के लिए यहां पर कम जोय राश्ट राज्यर तरक्राज्द के वेडियर द्यच्टि यहां पर कमजोय राश्ट कम जोय राश्ट हों कि वांय कर सकती सुननेता क्या इसके उक्रमाने लेक्टर प्रोड कर दिया है, आप लिलेश्ट में एक सक्ति अंतराश्य राजनिती में, आनने कारण कमजो राश्टर राज्ये हैं, यह सक्ति साली राज्ये के लिए आकर्शन है, मतलब यह एक सक्ति साली राश्टर राज्ये तो उसलिए आकर्शन है, कि नीती है? चलिए, यह सकते σाले राज्ज्य के लिए आकर्षण है, जैसे नैपोलियन तथा हिटलर के सामराज्य वाद किस चरीतल के थे? मतलब, जैसे नैपोलियन तता हिटलर ने जो सामराज्य वादी नीती अपनाई थी नेपोलिएन त्था हिटलर के सामराज्य वादी क्या सामराज्य वादी सिद्धान इही चरीतर के थे किसी चरीतर के थे कि वही जो कमजोर राष्टर राज्य में उनके अपर हम प्रहुतर इस्ताफित कर सकते on कि दीवारा था इस नेति का प्रयों किया गया था इस सामराजवाद के साम विश्व सामराजेवाद आप पूचा जा सकता है कि किसाम राजेवाद के पेठे में प्रभुत्र इस्तापित करने का पृषी करता है नोट करें इस्थानिय सामराजवाद के अंतरगत एक राष्टर राज्जे के द्वारा नोट करें आप इस्थानिय सामराजवाद के अंतरगत एक राष्टर राज्जे के द्वारा इस्थानिय छेतर में प्रभुत्व इस्तापित करने का प्रियास किया जाता है उसे ही शाधारन खानी कि अचा जाते हैं फोर एकडमब जैसे अ विश्मार को आया मध्धै युडूप में नोरे यूडूप में ये चाहा क्या चाहा कि जरमनिय का प्रोबत वैस्थापी टो सक इसका प्रोच इसातो जर्वनिकल्वह इसानिय सथां चाहा जाता है तेक है दोसरा महादी महादीप सामराजवाद का मतलब होता है क्या कि यहां अपने दीप विशेश में अपने दीप में ही सामराजवाद की स्थापना करना है जैसे विलियम ने पूरे यूरोप में प्रभुतव इस्तापित करना चाहता था मतलब जो विलियम है विलियम राजा विलियम विलियम पूरे यूरोप में प्रभुतव इस्तापित करना चाहता था तो पूरे यूरोप में दुनिया में अपना सामराज इस्थापित करने का प्रियास किया जाता है तो उसे विश्व सामराजवाद की संगया दी जाती है जैसे हिटलर संपूर जगत में प्रभुता इस्थापित करना चाहता था मतलब हिटलर पूरी दुनिया में अपना प्रभुता इस्थापित करन हांस जे मारगिन ठाओ, मैंने यहाँ सोट में लिखा है, मतलब हांस पुरा लिखें का हांस जे मारगिन ठाओ, शामराज जे वाद की नीतियू के कि्रियाइणवेन के तीन साधन है, हैं मतलब जो सामराज्यवाद की नीती होती है सीवा कशार करना यया था पूर था को बदल सब्सक्षर को बदल ना या शक्ति गृध्या लगर प्यास करना या सीमां में गृध्या लगाता प्यास करना इट थे तो साम्राज्यवादी नीतियों के क्रियान वेन के तीन सादन है क्या मतलब वहा कि साम्राज्यवाद की जो नीति होती है उसको संचालित करने के तीन सादन है उसको संचालित कैसे किया जागा साम्राज्यवाद की नीति को इसके तीन साद है नमबर एक सैनिक कि जाती है अरतिक सामराजवाद के अंतरगत एक राश्टराजी के दवारा दूसे राश्टराज का आर्थक सोचन किया जाता है जिसको कि आज न प्रलिक स सभी की सथार कर नियुद सिणर्ट 20x शौाइए दूसरी डूरा हटाया जाना मतलब एक राश्टर एक राश्टर राज्य के दौरा एक राश्टर राज Aurad दूसर राशे राश्टर राज्य में वहाँए संस्क्रत को रटाना और अपनी शंस्क्रतिका करना ये जो है सामस्कृतिख सामराजवाद कहलाता है ठीक है इसके बाद में आंती में मैंने यहां लिखा है कि भले ही सामराजवाद की नीटरे के रियनन के तीन साथन है लेकिन इन टीनों साथनों का convert नोटकर यहां सांव्राजवास का लैजणी की है लप्षी, लगे अची अग्छी ईहां इसे तरीके से लेगए सिंसान संवत करो लेंगे इधर आ जाएएंगे, मतलब सेनिक समराजवाद, आर्थिक समराजवाद और सांस्क्रितिक समराजवाद, इन तीन की समराजवाद का लक्ष एक है, और लक्ष है क्या है। तो आप नोट करेंगे इन तीनों ही सामराज वाद की नीतियों के कर्याएन एक होता है इन तीनों ही साधनों का लक्षे क्या है यथा पूरे इस्तत्य को पलट देना होता है क्या लक्षे होता है यथा पूरे इस्तत्य को पलट देना होता है आप से पूछ लिया जाए कि सामला जाए कि नीटी की क्लियान उनकी तीन साधनों का है निवन में से कौन सा ये लक्षे ह आपको चार विटलब दी जाएंगे तो आपका अनस्वर क्या होगा यथा पूरे इस्तति को पलट देना होता है इनका लक्ष क्या होता है यथा पूरे इस्तति को पलट देना होता है अब आप देखेंगे सैनिक सामराजे में विद्मान इस्तति को पलटा जा रहा है क्योंकि प्रियास किया रहा है तो यहां पर भी यथा इस्तति को बदला जा रहा है तो मतलब वास्तिवी प्रुप में देखा जाए ते तीनु का लक्षी एक है क्या यथा पूरे इस्तति को पलट देना होता है अर्था इन तीनु का लक्षी क्या होता है यथा पूरे इस्तति को पलट देना होता है यह गया TIME संणर्ष की सामराय जुए नीट होता है तो पूरी दुनिया उनीetah ऑट होते हैं तीनों की नीटिंगता जारी आतमाश्ति कोूर GEORGE स्वास है आप सकति संगर्श के संदर्व में जो तिन प्रकार की विदेश नीतियों को अच्छे से समाने के लिए येस बेटा ओके थेंक्यों रएमस थेंक्यों रेमस